हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर किसी भी देश के लीडर्स का फैसला इंडिपेंडेंट ना हो और खास करके अगर उनका फॉरेन पॉलिसी भी इंडिपेंडेंट ना हो तो उस देश का वही हाल होता है जो हाल आज की डेट में Ukraine का हो रखा है। रिसेंटली यूएस के पार्लियामेंट में एक बिल पास किया गया जिसके तहत यूएसए Ukraine को कुछ 61 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का मिलिट्री एड पहुंचाने वाला है। और अगर आप रशिया यूक्रेन वॉर को बहुत ही अच्छे तरीके से अगर आप इसका एनालिसिस करते हैं तो आपको मालूम पड़ेगा कि ऑलमोस्ट Ukraine बर्बाद हो चुका है। और इसके पीछे हम कह सकते हैं कि यूरोपियन कंट्रीज प्लस यूएसए और ज़ेलेंस्की का अनमेच्योर्ड बिहेवियर रिस्पॉन्सिबल है। इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि किस तरीके से यूएसए ने Ukraine को बर्बाद कर दिया। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब geopolitics में क्या होता है कि एक इंसिडेंट को अगर आप टच करते हैं तो उससे रिलेटेड बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं। इनका नाम है एंथनी ब्लिंकन, जो कि तीन दिन के ऑफिशियल विजिट पे चाइना गए हुए हैं। अब ये दोहराने की जरूरत नहीं है कि चाइना और यूएस के बीच में बीते कुछ सालों में रिलेशंस बेहद खराब हुए हैं। अगर किसी भी देश का, खास करके अगर यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट किसी भी देश को अगर तीन दिन के लिए विजिट करते हैं तो ये बताता है कि वो विजिट उनके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अब यूएसए और चाइना के बीच में ना ही तो यूएसए चाइना से अपने रिलेशन को एक हद के बाद खराब करना चाहेगा और ऐसा ही कुछ चाइना भी करना चाहेगा यूएसए के साथ। तो कहने का मतलब है कि अगर सामने वाला देश स्ट्रांग रहता है तो यूएस का जो बिहेवियर होता है, जो इनके डिप्लोमेटिक स्टैंड्स होते हैं, वो कंप्लीटली अलग होते हैं। और अगर सामने वाला देश मजबूत नहीं होता है तो इनका बात करने का तरीका कंप्लीटली अलग होता है। तो इससे हम इंडियंस को एक बात तो समझ में आ जाना चाहिए कि हम जितना मजबूत रहेंगे हमारा फैसला भी उतना ही इंडिपेंडेंट रहेगा। साथ में एक बात और याद दिला दूं कि पूरे दुनिया को पता है कि चाइना ईरान से सस्ते कीमत पे तेल खरीदता है। ना ही तो यूएस में दम है कि बढ़ चढ़कर ये चाइना के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात करें, ना ही तो इसराइल में दम है कि वो चाइना से कहे कि आप ईरान से तेल परचेज ना करो। इसराइल का number one bilateral trading partner है यूएसए, दूसरा है चाइना। और अगर आप चाइना का बीते कुछ सालों में स्टेटमेंट देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इनके जो स्टेटमेंट्स रहते हैं वो मैक्सिमम स्टेटमेंट्स इसराइल को फेवर नहीं करते हैं। अब क्योंकि लगभग दो से तीन दिन पहले यूएस के पार्लियामेंट में एक बिल पास किया गया जिसके तहत लगभग कुछ 61 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड पहुंचाया जाएगा Ukraine को। अगर आप यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज के सपोर्ट में नहीं है तो ग्लोबली आपका कुछ इस तरीके से इमेज प्रेजेंट किया जाएगा कि आप एक नेगेटिव देश हैं, आपके लीडर्स बेकार है और आपके देश में ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहे हैं। यूएसए ने Ukraine को एड पहुंचाया, पहले भी पहुंचाया, अभी भी पहुंचा रहा। तो यूएस का इसके बारे में कहना है कि क्योंकि रशिया ने इन्वेड किया Ukraine को तो इसलिए यूएस को डिफेंड करना है Ukraine को। लेकिन वहीं पे कल को अगर नॉर्थ कोरिया से रशिया वेपन खरीदता है तो उसको इस तरीके से दिखाया जाएगा जैसे कि वो एक ग्लोबल थ्रेट है और इस डील से पूरे दुनिया में अशांति फैल सकती है। तो कहने का मतलब है कि ऑलमोस्ट दो एक्शन जो सिमिलर है अपने बिहेवियर में, अगर उसी एक्शन में से एक काम अगर यूएसए करता है तो वो जायज हो जाता है और वही काम अगर कोई और करता है तो वो कंप्लीटली गलत हो जाता है। उसके बाद अगर आप रशिया यूक्रेन वॉर को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से अगर आप देखेंगे तो एक चीज समझिए कि अगर यूक्रेन इस वॉर को जीत भी जाता है, जो कि ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, तो आप देखें कि किन शर्तों पे यूक्रेन इस वॉर को जीत रहा है। कहने का मतलब है कि लगभग ढाई साल होने वाले हैं रशिया यूक्रेन वॉर को, तो जहां पे यूक्रेन को भी काफी नुकसान पहुंचा, इनके इंफ्रास्ट्रक्चर को, इनके बिल्डिंग्स वगैरह को तोड़ दिया गया, इनके जो सप्लाई चैनल्स थे उनको तोड़ दिया गया। तो कहने का मतलब है कि एज एन इंडियन अगर हमें यह समझ में आ रहा है कि अगर यूक्रेन बाई चांस इस वॉर को जीत भी लेता है तो वॉर डैमेज इतना हो जाएगा कि उस वॉर डैमेज से निकलते निकलते ही यूक्रेन एज एन कंट्री खत्म हो जाएगा। तो डेफिनेटली ये सारी बातें जो कॉमन सिविलियंस होंगे यूक्रेन में उनको भी समझ में आ रहा होगा। लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या हो जाता है लीडरशिप क्राइसिस का। जो कॉमन सिविलियंस होते हैं उनके पास वो पावर नहीं है कि वो डिसीजंस ले सकें। यहाँ पे ज़ेलेंस्की ने जिस तरीके से ओवर कॉन्फिडेंस और अनमेच्योर्ड बिहेवियर का इस्तेमाल किया, इससे यूएसए या यूरोपियन कंट्रीज का तो खैर कोई नुकसान नहीं हुआ है अब तक, लेकिन यूक्रेन एज एन कंट्री ये almost on the verge of collapse है। 1950 से अगर आप कहीं पे भी देखें पूरे दुनिया भर में अगर कहीं पे भी वॉर या कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है तो वहां पे तीन चार देशों का पार्टिसिपेशन आपको डेफिनेटली मिलेगा। एक तो यूएस का पार्टिसिपेशन मिलेगा, दूसरा यूके का मिलेगा और तीसरे फ्रांस का मिलेगा और बहुत हद तक जर्मनी का भी आपको पार्टिसिपेशन मिलेगा। अब एक चीज समझिए कि आखिर में यूएस इतने वॉर में क्यों रहता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। तो उसका एक जो सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि पूरे दुनिया में लगभग पिछले साल 42% जो वेपन्स था वो यूएस ने बेचा था। अगर आपके पास वक्त है तो आप जाके सिप्री का वेबसाइट को पढ़ें। जैसे ही रशिया और यूक्रेन के बीच में जंग शुरू होता है वैसे ही हाई लेवल मीटिंग्स किए जाते हैं यूएस के ऑफिशियल्स और डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के द्वारा, जहां पे एनालाइज किया जाता है उन कंपनी से बात करके कि आपके पास कितना कैपेसिटी है और आप कितना मिसाइल्स या रॉकेट्स या कह लें वॉर रिलेटेड इक्विपमेंट्स को आप बना सकते हैं, और साथ में यूएस को अपने आर्मी के लिए भी सफिशिएंट रिजर्व रखना पड़ेगा। तो इससे भी आप किसी भी देश का जो साइकोलॉजी है, जो माइंडसेट है, उसको आप समझ सकते हैं। अब क्योंकि यूएस के सेनेट में एक बिल पास हुआ जहां पे लगभग 61 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड पहुंचाया जाएगा यूक्रेन को, इसमें खास करके एक मिसाइल सिस्टम के बारे में बढ़ चढ़ कर बात की जा रही है, जिसके बारे में यह कहा जा रहा है कि यह सरफेस टू सरफेस मार करने वाला मिसाइल है जिसका कि रेंज कुछ 300 किलोमीटर बताया जा रहा है। इसको मैं आपको एक फोटोग्राफ से समझाता हूं ताकि समझना आसान हो। अब ये वो एग्जैक्टली मिसाइल सिस्टम के बारे में बढ़ चढ़कर बात की जा रही है, जहां पे आप देख सकते हैं कि ये एक ट्रक सा है और ट्रक के पीछे ये मिसाइल को फायर करने का जो भी सिस्टम होता है वो है। इसके बारे में कहा जा रहा है कि इसका जो रेंज है वो लगभग कुछ 300 किलोमीटर का रेंज है और ये काफ़ी एक्यूरेट है अपने टारगेट को हिट करने में। और क्योंकि यहाँ पे अगर आप नेट पे जाके अगर आप सिमिलर फोटो देखते हैं तो आपको मालूम पड़ेगा कि एक बार में ही मल्टीपल रॉकेट्स को दागने का इसके पीछे कैपेसिटी है। तो कहने का मतलब है कि अगर कल को रशिया अपने और भी एग्रेसिव बिहेवियर दिखाता है और कहीं बात अगर न्यूक्लियर वेपन यूज करने तक हो जाता है तो क्या इसमें यूएस जिम्मेदार नहीं है? और अगर किसी भी कारण अगर ईरान रशिया को वेपन देता है या रशिया ईरान को वेपन देता है या चाइना नॉर्थ कोरिया को वेपन देता है तो उनका वेपन देना गलत क्यों है और यूएस का वेपन देना सही क्यों है? और जैसे ही पॉसिबल रशिया यूक्रेन का वॉर शुरू होने के पहले अगर आप ज़ेलेंस्की का अगर बॉडी लैंग्वेज आप देखेंगे तो वो कुछ ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंट थे और साथ में उनका जो बिहेवियर था, स्टैंड था, वो काफ़ी अनमैच्योर था। साथ ही ना ही तो शायद यूएस और यूरोपियन कंट्रीज को ये उम्मीद था कि ये वॉर लगभग ढाई साल तक खिंच जाएगा, ना ही तो to a great extent Vladimir Putin को मालूम था कि ये वॉर लगभग ढाई साल तक खिंच जाएगा और कब खत्म होगा, किन शर्तों पे खत्म होगा, ये भी कह पाना थोड़ा मुश्किल है अभी। तो एज एन इंडियन अगर हम रशिया यूक्रेन वॉर को अगर हम देखें और समझें तो एक चीज का ध्यान रखा जाए कि वॉर कभी भी सोल्यूशन नहीं होता है। हर वक्त जो सोल्यूशन होता है वो डायलॉग और डिप्लोमेसी ही होता है, क्योंकि किसी को नहीं पता होता है कि जब वॉर ज्यादा फैल जाए तो वो किन शर्तों पे खत्म हो, और किसी भी तरीके से अगर वो वॉर को आप जीत भी लेते हैं तो वॉर डैमेज भी एक फैक्टर होता है जो डिसाइड करता है कि वो वॉर को एक्चुअली जीता कौन है। यहाँ पे अगर ज़ेलेंस्की डायरेक्टली अगर बात करते व्लादिमीर पुतिन से तो शायद चांसेस था कि रशिया यूक्रेन वॉर को टाला जा सकता था, क्योंकि इनिशियली और आज भी हम देख सकते हैं कि किस तरीके से ज़ेलेंस्की को सपोर्ट किया जा रहा है यूरोपियन कंट्रीज और यूएस के द्वारा, तो कहीं ना कहीं यूक्रेन के डिस्ट्रक्शन में ज़ेलेंस्की का बहुत बड़ा रोल है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.